Hello everyone, welcome to Sarkaari Hut once again. तो इस वीडियो में जो है मैं आप सभी के साथ एक इंपॉर्टेंट अपडेट शेयर करने वाला हूं जो कि neet ug counselling 2022 के मॉपअप राउंड से रिलेटेड है। तो ऑलरेडी जो है मॉपअप राउंड के काउंसलिंग के रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं। तो बेसिकली आप सभी के लिए एक रिमाइंडर है ये। यहाँ पर जो है रजिस्ट्रेशन और पेमेंट की जो लास्ट डेट है वो आप देख सकते हो, शेड्यूल के अकॉर्डिंग सेकेंड दिसंबर तक है, ठीक है। तो आज ऑलरेडी फर्स्ट ऑफ दिसंबर है, तो कल दोपहर तीन बजे तक जो है आप अपनी पेमेंट कर सकते हो और कल मॉर्निंग में जो है आप ग्यारह बजे तक अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, ठीक है। तो जो भी कोई ऐसा कैंडिडेट है जिसने अभी तक अपना रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो वो आज जो है इवनिंग तक अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर ले, क्योंकि कल मॉर्निंग में ग्यारह बजे तक ही आपके पास डेडलाइन है रजिस्ट्रेशन करने की, ठीक है। और रजिस्ट्रेशन किसको करना है मैं ऑलरेडी बता चुका हूं, जो फ्रेश कैंडिडेट्स है, मतलब जो फ्रेश रजिस्ट्रेशन है वो किसको करना है, ठीक है। चाहो तो आप मेरी प्रीवियस वाली भी वीडियो देख लेना जो मैंने मॉपअप राउंड पे डाली थी, ठीक है। तो आपको वीडियोस वाले सेक्शन में मिल जाएगी और एलिजिबिलिटी के बारे में भी मैंने उसी में बताया हुआ है, ठीक है। तो अगर किसी को ये जानना है कि वो एलिजिबल है या नहीं, तो वो जो मेरी प्रीवियस वाली वीडियो है मॉपअप राउंड के ऊपर उसको एक बार जरूर आप देख लेना, ठीक है। मतलब प्रीवियस से प्रीवियस वाली, क्योंकि प्रीवियस वाली में मैंने सीट मैट्रिक्स के बारे में बताया था, उससे जो प्रीवियस वाली मॉपअप राउंड की वीडियो उसमें मैंने सभी डिटेल्स बताई हैं। तो आज जो है आप कोशिश करो कि रात तक जो है अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लो, साथ ही पेमेंट भी जो आप कंप्लीट कर लेना, क्योंकि कल हो सकता है कि वेबसाइट के सर्वर में इशू रहे, तो इसलिए हो सकता है कि अगर आपको करना भी हो तो शायद आप ना कर पाओ, इसलिए आज रात तक जो है अपना रजिस्ट्रेशन और जो फी पेमेंट करना है वो आप कर लेना। और फी पेमेंट के लिए जो टाइम दिया गया है वो कल दोपहर तीन बजे तक का दिया गया है। साथ ही जो चॉइस फिलिंग और जो चॉइस लॉकिंग करनी है, तो चॉइस फिलिंग का और जो चॉइस लॉकिंग का टाइम है वो आपको कल तक ही दिया गया रात के ग्यारह बज के पचपन मिनट तक, ठीक है। तो जो चॉइस आपको फिल करनी है वो अभी आप कर सकते हो, रजिस्ट्रेशन जब आपका हो जाए तो आप चॉइस फिल करने ला, लेकिन जो चॉइस लॉक करने का टाइम है वो कल दोपहर तीन बजे से स्टार्ट होगा, ठीक है। तो अपने मोबाइल में अलार्म लगा के रख लेना तीन चार बजे का कल का, तो कल जो है तीन बजे से स्टार्ट हो जाएगा आपका चॉइस लॉकिंग का प्रोसेस। इन केस अगर आप चॉइस फिल करके भूल भी जाते हो लॉक करना तो ऐसा कुछ इशू नहीं है, वो ऑटोमेटिकली भी लॉक हो जाएगी। लेकिन अगर आप उसको लॉक कर दोगे और उसका जो प्रिंट है उसको सेव कर लोगे तो आपके लिए ज्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। बाकी जो इसका रिजल्ट है मॉपअप राउंड का वो सेवंथ ऑफ दिसंबर को आ जाएगा, ठीक है। तो यही रिमाइंडर मुझे आप सभी को देना था ताकि मॉपअप राउंड का रजिस्ट्रेशन जो भी कैंडिडेट्स करना चाहते हैं तो उनसे ये मिस ना हो जाए। तो आज रात तक जो है आप अपने पास सोच के चलो कि आपके पास टाइम है फ्रेश रजिस्ट्रेशन करने का, ठीक है। बाकी जो कैंडिडेट्स हैं जिनको फ्रेश रजिस्ट्रेशन नहीं करना, जो ऑलरेडी पहले पार्टिसिपेट कर चुके कर चुके हैं, तो वो जो है अपनी चॉइस फिलिंग जल्दी से जल्दी कर लें। और कोई अगर आपको इशू आते हैं तो मुझे या तो कमेंट सेक्शन में बता देना या फिर मुझे इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हो। इंस्टाग्राम का जो लिंक है मैंने कमेंट सेक्शन में पिन किया हुआ है। तो अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगी तो प्लीज को जरूर लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो जरूर सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो। इसके रिगार्डिंग फ्यूचर में जो भी अपडेट्स आएंगे उसके बारे में मैं आपको इन्फॉर्म करता रहूंगा। साथ ही स्टे वैकेंसी राउंड के बारे में भी आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दूंगा। Okay, so thank you and have a nice day.